Hello everyone, welcome back to my channel Soni tour explore. Kalyan jeweller showroom से choker necklace set की डिज़ाइन आज इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं। choker necklace की Kalyan jewellers से मैंने और भी डिज़ाइन पोस्ट कर रखा है पहले ही, आप उन्हें भी देख सकते हैं। ये जो डिज़ाइन दिख रही है इनकी भी वीडियो पहले ही पोस्ट है। जिस स्टोर से मैं ये डिज़ाइन दिखा रही हूँ यहाँ का फुल एड्रेस मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप चेक कर लेना। ये जो डिज़ाइन दिख रही है चोकर की, ये भी पोस्ट हो चुकी है और ये सारे ही ब्राइडल कलेक्शन है, तो बहुत अच्छे से डिज़ाइन है। ये सारे डिज़ाइन पहले ही मैंने दिखाया हुआ है। जो लोग चैनल पर नए हैं जुड़ जाइए मेरे चैनल से, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए और वीडियो को एंड तक देखिए। अगर अच्छा लगे वीडियो तो लाइक और शेयर भी कर दीजिए। ये काफ़ी खूबसूरत डिज़ाइन है जो सिंथेटिक पर्ल के साथ हैं। ये choker necklace सारे ही पोस्ट हो चुके हैं। आज जो दिखाने जा रही हूँ वो भी ब्राइडल कलेक्शन है, वो भी choker necklace है। Kalyan jeweller शोरूम से आपको ये सारी डिज़ाइन दिखाई जा रही है। ये जो डिज़ाइन होगी ये Kalyan jeweller का मुद्रा कलेक्शन है, जो ब्राइडल कलेक्शन है। बहुत खूबसूरत इसमें सारी डिज़ाइनें हैं। जितनी भी डिज़ाइन आप इसमें देखेंगे आपको एक ही बार में अच्छा लगेगा। सारे डिज़ाइंस इसकी बहुत खूबसूरत हैं इस कलेक्शन की। तो इसमें कंप्लीट सेट मैं दिखाने वाली हूँ और ये चोकर स्टाइल में है। ये जो देख रहे हैं सिंथेटिक पर्ल के साथ भी है। इसके बारे में मैं बताऊंगी पूरी डिटेल, तो वीडियो को एंड तक देखिए, कनेक्ट रहिए वीडियो में एंड तक कि इस तरह के पर्ल वाले जो choker necklace हैं इनकी कुछ और डिज़ाइन दिखाने को। तो आज मैं आप लोगों को ये डिज़ाइन दिखा रही हूँ। ये डिज़ाइंस भी आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। तो ये जो दिख रहा है एंटिक लुक वाला नेकलेस है, choker necklace, काफ़ी चौड़ाई लिए है। इसका इयरिंग भी है मैचिंग में। आज की वीडियो में तीन डिज़ाइन ही दिखा रही हूँ। इस कलेक्शन से और भी डिज़ाइन मैं बाद में दिखाऊंगी। तो इसमें बैक साइड में आपको रोप मिल जाती है और इसमें रोप ही ठीक होगा, आप चेन मत ही लगवाइए क्योंकि ये काफ़ी हैवी है और इसको संभालने के लिए रोप ही ठीक होता है। इस तरीके के जो भी नेकलेस होते हैं। इसके इयरिंग में रेड कलर का सिंथेटिक स्टोन है और वाइट में ये जो दिख रहा है वाइट कलर का ये सिंथेटिक पर्ल है। गोल्ड बीड्स का भी वर्क इयरिंग पे दिखाई दे रहा है। चोकर की बात करें तो इसमें एंटिक लुक मिल रहा है, ब्लैक शाइन है इसके ऊपर, गोल्ड के अलग-अलग वर्क किया गया है। चोकर के फ्रंट में एक सिंथेटिक पर्ल आपको दिखाई दे रहा है और ड्रॉप में रेड कलर के स्टोन लगे हुए हैं। 47 ग्राम के करीब इसका वेट है। कॉस्ट 3 लाख के करीब होगी। इससे पहले वाला जो नेकलेस आपने देखा उसकी कॉस्ट। ये जो है झुमका स्टाइल में इसकी इयरिंग है, तीन स्टेप में इसके झुमके को बनाया गया है। टॉप पर देखिए इसमें ग्लास कुंदन लगा हुआ है और ड्रॉप में ग्रीन कलर का सिंथेटिक स्टोन लगा हुआ है।
नेकलेस की डिज़ाइन बहुत अच्छी है। इसमें रेड कलर का सिंथेटिक स्टोन है, वाइट कलर के इसमें सिंथेटिक पर्ल दिखाई दे रहे हैं, गोल्ड का गोल्ड बीड्स वर्क दिखाई दे रहा है और गोल्ड के ऊपर लीफ डिज़ाइन दिखाई दे रही है और कॉइन जैसा इस पे पैटर्न लगाया गया है, गोल्ड की डिज़ाइन ऐसी बनाई गई है नेकलेस में देखिए, और उसके ऊपर गोल्ड बीड्स का वर्क, फ्लावर का वर्क ऐसे डिज़ाइन की गई है। Two lakh forty five thousand करीब कॉस्ट होगा और फोर्टी टू ग्राम के करीब वेट हो जाएगा, जो अभी आपने देखा। ये वाला जो डिज़ाइन है ये सिंथेटिक पर्ल के साथ में बना हुआ है और इन सब में पहनने के लिए नेक के बैक साइड में रोप दिया गया है। इयरिंग भी इसकी बहुत अच्छी सी है, बहुत बड़ी सी है और आपको दिखाई दे रहा होगा कि सिंथेटिक पर्ल इसमें बहुत यूज़ किए गए हैं। चाहे तो चोकर के नेक के एरिया की बात करें या इसके ड्रॉप की बात करें तो पेंडेंट के जो ड्रॉप है उसमें भी छोटे-छोटे सिंथेटिक पर्ल लगाए गए हैं। साथ ही गोल्ड के छोटे-छोटे से बॉल लगाए गए हैं सिंथेटिक पर्ल के साथ पेंडेंट के ड्रॉप में। और जो लास्ट में ड्रॉप है वो ग्रीन कलर का बड़ा-बड़ा सा आपको स्टोन दिखाई दे रहा है। इसकी वजह से ये पूरा का पूरा नेकलेस बहुत खूबसूरत लग रहा है। और देखिए जो सिंथेटिक पर्ल वाला एरिया है उसमें भी आपको रेड कलर का, ग्रीन कलर का स्टोन दिखाई दे रहा है। इयरिंग पे इनेमल वर्क किया गया है, ग्लास कुंदन का वर्क दिखाई दे रहा है। इस पे भी सेम पैटर्न यूज़ किया गया है जो नेकलेस के पेंडेंट में आपको दिखाई दे रहा है। ओवरऑल इयरिंग की जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम है और बहुत अच्छा लग रहा है। इसमें भी रेड कलर का सिंथेटिक स्टोन है और जो ड्रॉप है इसमें भी ग्रीन कलर के बड़े-बड़े से स्टोन दिखाई दे रहे हैं। गोल्ड के गोल्ड बीड्स आपको दिखाई दे रहा है और साथ ही छोटे-छोटे से पर्ल के भी वर्क दिखाई दे रहा है इयरिंग पे। तो इस तरीके का सिंथेटिक पर्ल वाला जो नेकलेस है इसके और भी डिज़ाइंस हैं जो मुद्रा कलेक्शन में हैं। मैंने पहले ही पोस्ट कर रखा है चैनल पर और जिन्होंने नहीं देखा है अभी जाइए चैनल पर देख सकते हैं आप। और इस चोकर की बहुत अच्छी लुक आती है और इसमें ध्यान आप देंगे तो गोल्ड के छोटे-छोटे से वर्क आपको दिखाई दे रहा है। गोल्ड के छोटे-छोटे से इसमें बॉल लगे हुए हैं सिंथेटिक पर्ल के बीच में। और ओवरऑल ये नेकलेस पूरा का पूरा बहुत अच्छा सा है, बहुत खूबसूरत है। ये ब्राइडल कलेक्शन है। Thirty one point four two zero gram इसका नेट वेट है नेकलेस का। टू लाख फाइव थाउजेंड के करीब इसकी कॉस्ट हो जाएगी। बट फाइनल कॉस्ट के लिए एक बार आप स्टोर विजिट ज़रूर कर लीजिए। तो आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप नए व्यूअर हैं मेरे चैनल पे, पहली बार देख रहे हैं मेरे वीडियोस को, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। Thank you everyone.